नमस्कार साथियों, JHARKHAND FIGHTERS में आप सभी का स्वागत है। हमारे चैनल में जितने भी नए लोग हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज हम लोग JPSC paper 2 का पहला टॉपिक है झारखंड का इतिहास, जो 8 प्रश्न आते हैं, टोटल 16 मार्क्स का, हर क्वेश्चन 2 नंबर का होता है। तो झारखंड का इतिहास में आज हम लोग पढ़ेंगे मुंडा शासन। मुंडा शासन से एक प्रश्न आता है जो 2 नंबर का रहता है। तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं आज मुंडा शासन व्यवस्था। इसका परिचय हम लोग पहले जानेंगे। तो यह मुंडा समाज की परंपरागत शासन व्यवस्था है। मुंडा समुदाय अपने आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक मामलों का निपटारा इस शासन व्यवस्था से करते थे। आज भी कुछ क्षेत्र में है इस व्यवस्था की झलक देखने को मिलती है। तो है <clears throat> मुंडा समाज की जो परंपरागत था शासन व्यवस्था, जो मुंडा समुदाय अपने आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक मामलों का क्या करता था, निपटारा करता था इसी शासन व्यवस्था से। अभी भी कहीं-कहीं कोई बहुत सारे क्षेत्र में इस व्यवस्था की झलक देखने को मिलती है। तो वह व्यवस्था 4 स्तरीय है। क्या है? 4 स्तरीय है। कौन-कौन सा है? तो हातू पंचायत, कौन सा है? हातू पंचायत और पट्टी पंचायत, पढ़ा पंचायत, उसके बाद राज पंचायत। चलिए हम लोग सभी के बारे में पढ़ेंगे। यह ग्राम पंचायत। मुंडा शासन व्यवस्था में ग्राम पंचायत क्या होता था? तो मुंडा गांव को खुटकट्टी गांव कहा जाता है। तो क्या पहला क्वेश्चन बनता है कि मुंडा गांव को खुटकट्टी गांव कहा जाता है। खुटकट्टी गांव किसे कहा जाता था? तो मुंडा के गांव को क्या कहा जाता था? खुटकट्टी गांव। तो ग्राम मुंडा पंचायत प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होती है।
ग्राम मुंडा पंचायत प्रशासन की क्या होती है? सबसे छोटी इकाई होती है, जिसे हातू कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है? हातू। सबसे छोटी इकाई जो पंचायत ग्राम मुंडा पंचायत का प्रशासन की जो सबसे छोटी इकाई होती है उसे क्या कहते हैं? हातू। तो ग्राम पंचायत की बैठक अखड़ा में होती है। ग्राम पंचायत की बैठक मुंडा <clears throat> मुंडा शासक, मुंडा शासन व्यवस्था में कहाँ पे होता है? तो अखड़ा में होती है। ग्राम पंचायत में निम्न अधिकारी होते हैं। ग्राम पंचायत में निम्न अधिकारी होते हैं। तो कि मुंडा, देखिए मुंडा का क्या काम था। इस पंचायत व्यवस्था में मुंडा या हातू मुंडा ग्राम पंचायत हातू पंचायत का प्रशासनिक और न्यायिक प्रमुख होता है। तो जो पंचायत व्यवस्था में वो मुंडा या हातू मुंडा ग्राम पंचायत का क्या होता है? प्रशासनिक और न्यायिक सबसे ऊपर प्रमुख होता है। तो मुंडा गांव के बुजुर्ग लोगों और पंचायत के अधिकारियों के मदद से विवादों को निपटारा करता है। मुंडा गांव में निपटे <clears throat> विवाद जो होता है उसका निपटारा कैसे करता है? गांव के बुजुर्ग लोगों और पंचायत के अधिकारियों के मदद से विवादों को क्या करता है? निपटारा करता है। गांव से बाहर के मामलों पर भी मुंडा निर्णय लेता है। बोलता है गांव में तो जितने भी मामला होता है वो तो निपटारा करता ही है, लेकिन गांव से बाहर के मामलों पर भी क्या करता है मुंडा लोग इसका निर्णय लेता है। तो मुंडा अपने गांव में लगान भी वसूलता है। तो गांव का लगान भी कौन वसूलता है? तो मुंडा वसूलता है। मांझी, देखिए मुंडा शासन व्यवस्था में मांझी का क्या था, क्या काम था? तो यह मुंडा का मुख्य सहायक होता है। मांझी जो है, मांझी जो है वो मुंडा का मुख्य सहायक होता है। प्रशासनिक कार्यों में यह मुंडा का मदद करता है। क्या करता है? जितना भी प्रशासनिक कार्य होता है उसमें मुंडा का मदद करता है। कौन करता है? मांझी करता है। मांझी का क्या काम है? मुंडा का <clears throat> मुख्य क्या चीज़ है? सहायक है। कौन है? मांझी है। और प्रशासनिक कार्यों में क्या करता है? मुंडा मदद करता है। कौन मदद करता है? मांझी मदद करता है। तो पाहन का काम क्या है? देखिए पाहन गांव का मुख्य धार्मिक अधिकारी पाहन होता है। मुख्य धार्मिक अधिकारी गांव का कौन होता है? तो पाहन होता है। यही सब क्वेश्चन आता है दोस्तों। जैसे इसका क्वेश्चन होगा, मुंडा शासन व्यवस्था में मुख्य धार्मिक अधिकारी गांव का कौन होता है? तो कौन होता है? पाहन होता है। पाहन गांव के सारे धार्मिक विवादों का निपटारा करता है। गांव के सारे धार्मिक विवादों का निपटारा कौन करता है? तो पाहन करता है। तो प्रशासन में मुंडा का सहयोग करता है। और पाहन क्या करता है? प्रशासन में मुंडा का सहयोग भी करता है।
नेक्स्ट है पुजार। पुजार का क्या काम है? पुजार का या पाहन का मुख्य सहयोगी होता है। पुजार कौन होता है? पाहन का मुख्य सहयोगी होता है। सारे धार्मिक कृत्यों को पूरा करने में पाहन का सहयोग करता है। पाहन के अनुपस्थिति में यह पाहन का पद संभालता है। बोलता है कि <clears throat> पाहन जब नहीं रहता है तो उसके जगह पे पुजार काम करता है। महतो, मुंडा शासन व्यवस्था में महतो का क्या काम था? तो महतो ग्राम पंचायत का संदेश संदेश वाहक होता है। क्या होता है? ग्राम पंचायत का संदेश वाहक होता है। यह मुंडा और पाहन दोनों का सहायक होता है। कौन होता है? महतो। मुंडा और पाहन का क्या होता है? सहायक होता है। महतो कौन है? तो मुंडा और पाहन का दोनों का सहायक होता है। होता है मुंडा और पाहन के संदेश को गांव के हर घर तक पहुंचाता है। महतो का क्या काम है? मुंडा और पाहन के संदेश को गांव के हर घर तक पहुंचाता है। इसके अलावा गांव के बाहर या गांव के अंदर की महत्वपूर्ण सूचना को मुंडा तक पहुंचाता है। कौन पहुंचाता है? तो महतो पहुंचाता है। क्या पहुंचाता है? संदेश पहुंचाता है। कहाँ पहुंचाता है? तो <clears throat> गांव के हर घर तक पहुंचाता है। कौन पहुंचाता है? महतो पहुंचाता है। क्या पहुंचाता है? तो ग्राम पंचायत का संदेश <clears throat> संदेश पहुंचाता है। नेक्स्ट है देखिए पट्टी पंचायत। तो पट्टी पंचायत क्या होता है? तो कई ग्राम पंचायत को मिलाकर पट्टी पंचायत बनाया जाता है। क्या है? कई ग्राम पंचायत को मिलाकर पट्टी पंचायत बनाया जाता है। इसका मुखिया मानकी कहलाता है। पट्टी पंचायत का जो मुखिया होता है वो कौन? मानकी कहलाता है। इस पंचायत का सभी लोप हो चुका है। पूर्व में भी यह पंचायत कुछ सीमित क्षेत्र में थे। इस पंचायत का धीरे धीरे पढ़ा पंचायत में विलय हो गया। पट्टी पंचायत जो है वो क्या हो गया? पढ़ा पंचायत में विलय हो गया। जिस क्षेत्र में ऐसा हुआ उस क्षेत्र में पढ़ा राजा को मानकी भी कहा जाता है। तो जहाँ पे विलय हुआ उस जगह पे पढ़ा राजा को मानकी भी कहा जाता है। देखिए पढ़ा पंचायत। तो कई हातू पंचायत सामान्यतः बारह से बीस गांव को मिलाकर एक पढ़ा पंचायत का निर्माण होता है। पढ़ा पंचायत का निर्माण कैसे होता है? बारह से बीस गांव को मिलाकर एक पढ़ा पंचायत का निर्माण होता है। जिस मामले का निपटारा हातू पंचायत में नहीं हो पाता है उस मामले को पढ़ा पंचायत में लाया जाता है। बोलता है कि हातू पंचायत में <clears throat> जो वाद विवाद जो भी होता है उसका निपटारा नहीं हो पाता है तो उसका पड़हा पंचायत में लाया जाता है। पड़हा पंचायत दो या दो से अधिक गांवों के विवाद को सुलझाता है। पड़हा पंचायत का काम क्या है? दो या दो से अधिक गांवों के विवाद को सुलझाता है। इसके अलावा जो व्यक्ति हातू पंचायत के निर्णय से असंतुष्ट होता है वो इस पंचायत में अपील कर सकता है। पड़हा पंचायत का प्रधान पड़हा राजा होता है। पड़हा पंचायत का जो प्रधान होता है वो कौन होता है? पड़हा राजा। तो यह पद वंशानुगत नहीं होता है। यह जो पद है ये वंशानुगत नहीं होता है, मतलब इसका वोट होता है। पड़हा राजा के सहयोग के लिए निम्न अधिकारी होते हैं। नोट बोलते मुंडा क्षेत्र में पहले बारह पड़हा थे, अभी बाईस पड़हा है। हो गया ठाकुर। तो यह पड़हा राजा का मुख्य सहयोगी होता है। कौन होता है? ठाकुर। पड़हा राजा का मुख्य सहयोगी कौन होता है? ठाकुर होता है। तो पड़हा राजा की अनुपस्थिति में इनका सारा कार्यभार ठाकुर देखता है। अगर पड़हा राजा नहीं रहता है तो इसका काम कौन देखता है? ठाकुर। यह पद पड़हा पंचायत का दूसरा सबसे बड़ा पद है। पड़हा राजा जो है वो पड़हा पंचायत का दूसरा सबसे बड़ा पद है। यह पद वंशानुगत होता है। यह वंशानुगत होता है, जैसे किसी का है तो वो अपना भाई को या फिर उसका परिवार में चलता है, वही जो प्रायः बड़े बेटे को दिया जाता है। ये जो पद है वो बड़े बेटे को दिया जाता है। दीवान, तो यह पड़हा पंचायत का मंत्री होता है। इसका मुख्य काम पड़हा राजा के आदेश को लागू करवाना <clears throat> होता है। दीवान दो तरह के होते हैं, गढ़ दीवान और राज दीवान। दीवान कितने तरह के होते हैं? दो तरह के, गढ़ दीवान और राज दीवान। गढ़ दीवान गढ़ के अंदर के कार्यों की देखरेख करता है तथा राज दीवान गढ़ के बाहर की ओर। हो गया पांडे। पांडे का देखिए क्या काम है। इसका मुख्य काम दस्तावेज <clears throat> दस्तावेजों को सुरक्षित रखना तथा जरूरत पड़े तो पड़हा पंचायत के समक्ष प्रस्तुत करना। तो पांडे का काम क्या है? दस्तावेजों को सुरक्षित रखना तथा जरूरत पड़े तो पड़हा पंचायत के समक्ष प्रस्तुत करना। पांडे पड़हा राजा के आदेश पर नोटिस भी जारी करता है। पांडे क्या करता है? पड़हा राजा के आदेश पर नोटिस जारी करता है।
बरकंदाज, देखिए बरकंदाज यह दीवान का मुख्य सहयोगी होता है। कौन होता है? बरकंदाज दीवान का मुख्य सहयोगी होता है। इस पद को सिपाही के नाम से भी जाना जाता है। मुख्य सहयोगी पद जो है वो सिपाही के नाम से भी जाना जाता है। बोलता है इसका मुख्य काम दीवान के आदेश पर गांव-गांव में नोटिस पहुंचाना है। बरकंदाज का काम क्या है? दीवान के आदेश पर गांव-गांव में नोटिस पहुंचाना। देखिए दरोगा, मुंडा शासन व्यवस्था में दरोगा का काम क्या था? बोलते हैं सभा में कार्यवाही के दौरान सभा का नियंत्रण करता है। कोई भी सभा में जब कार्यवाही होने लगता है तो सभा को क्या करता है? नियंत्रण करता है। कोई व्यक्ति आवेश में आकर किसी पे हमला ना कर दे, शोर शराबा इस तरह के मामलों से निपटने का काम दरोगा का होता है। इसे कर्ता भी कहा जाता है। लाल, ये पढ़ा पंचायत में किसी भी मामले का निर्णय लेते समय वकील की तरह कार्य करने वाले अधिकारी को लाल कहा जाता है। तो लाल किसे कहा जाता है? वकील को। एक तरह से वकील को लाल कहा जाता है। यह पक्ष और विपक्ष दोनों पक्षों के लिए बहस करता है। जो वकील या लाल जो भी है, यह पक्ष और विपक्ष दोनों पक्षों के लिए क्या करता है? बहस करता है और अपने अपने तर्क को क्या करता है? अपने अपने तर्क को पढ़ा पंचायत में प्रस्तुत करता है। उसके बाद ही पढ़ा राजा निर्णय सुनाता है। लाल की तीन श्रेणियां होती हैं, बड़लाल, मंझलाल और छोटे लाल। तीन श्रेणियां कौन कौन सा होता है? बड़लाल, मंझलाल और छोटे लाल। पुरोहित, पुरोहित का क्या काम था? बोलता किसी व्यक्ति का शुद्धिकरण करके पुनः समाज में शामिल करता था। अगर कोई भी व्यक्ति कुछ भी अगर बदमाशी करे और समाज से उसको निकाल दे तो उसको फिर से क्या करता था? शुद्ध करके फिर से पुनः समाज में ले आता था। किसका काम था? पुरोहित का काम। तो अगर किसी व्यक्ति को दंड स्वरूप समाज से बहिष्कृत कर दिया जाता, कर दिया गया हो तो उसका शुद्धिकरण पुरोहित द्वारा किया जाता है। बोलता है कि अगर समाज से बाहर कर दिया जाता है कोई भी व्यक्ति को तो उसको क्या करता है? शुद्ध करके फिर से समाज में ले आता है पुरोहित। तो मुंडा शासन व्यवस्था में सबसे बड़ी सजा जात बाहर है। यह सजा यौन अपराध, समगोत्री विवाह और पंचायत का आदेश न मानने के लिए दिया जाता है।
अगर कोई व्यक्ति क्षमा याचना के साथ पुनः समाज में आना चाहता है तो उसे पुरोहित द्वारा शुद्धिकरण रस्म के बाद समाज में शामिल किया जाता है। पुरोहित का काम है, कोई भी अगर समाज से <clears throat> बाहर होता है, कोई भी दंड पाकर या भी कुछ भी ऐसा काम करता है जो उसे समाज बाहर कर दे, तो उसको पुनः वो शुद्धिकरण करके अपने रस्म से क्या करता है, समाज में शामिल करता है। घटवार, घटवार का क्या काम था? बोलता है दंड स्वरूप जमा किए गए पैसे का हिसाब किताब रखता था। क्या करता था? जो भी दंड दिया जाता था उसमें जो भी पैसा मिलता था उसको क्या करता था, जमा करता था और हिसाब किताब रखता था। कौन रखता था? घटवार। तो चवार डोलाइत, इसका मुख्य काम बैठक में आए लोगों का हाथ पैर धुलाने का प्रबंध करना। तो चवार डोलाइत का काम क्या था? बैठक में जो लोग आते थे उसका हाथ पैर धुलाते थे। पान खवास, पान खवास इसका काम बैठक में आए लोगों को खैनी चूना पान उपलब्ध कराना। इसका नाम से ही पता चलता है पान खवास, पान खाने वाला, मतलब जितने भी बैठक में लोग आते थे उसको खैनी चूना पान उपलब्ध क्या करता था, उपलब्ध करता था। राज पंचायत, तब मुंडा पंचायत व्यवस्था में सबसे उच्च स्तर का पंचायत होता है राज पंचायत। इस पंचायत के फैसले पूरे मुंडा समाज में मान्य है। राज पंचायत वाला जो भी बोल देगा वो क्या करेगा, इसका मानना पड़ेगा। <clears throat> जो भी बात बोलेगा पंचायत में अभी समाज में तो उसका बात मानना पड़ेगा और मुंडा समाज के लोग मानता भी है। इसका प्रधान राजा या सरदार कहलाता है। इसका जो प्रधान होता है वो राजा या क्या कहलाता है, सरदार। जिस मामले का निपटारा पढ़ा पंचायत के अधीन नहीं हो पाता है उस मामले का निपटारा इस पंचायत में होता है। होता है कि जो निपटारा पढ़ा पंचायत नहीं कर पाता वो राज पंचायत में किया जाता है। यह सर्वोच्च अपीलीय अदालत भी है। यह सबसे बड़ा अदालत है। पढ़ा पंचायत के निर्णय से असंतुष्ट व्यक्ति अपने मामले को इस अदालत में प्रस्तुत कर सकता है। पढ़ा पंचायत का जो भी इसका निर्णय लिया जाता है, अगर कोई व्यक्ति को समझ में नहीं आ रहा है या फिर खुश नहीं है उसका निर्णय से, तो वो क्या करता है, इस मामले को अदालत में पेश करता है राज पंचायत में। इस पंचायत के अंतर्गत बाईस पढ़ा आते हैं। इस पंचायत के अंतर्गत कितने आते हैं, बाईस पढ़ा आते हैं। मुंडा शासन व्यवस्था से संबंधित तथ्य।
महिलाओं की स्थिति, मुंडा शासन व्यवस्था में महिलाओं की स्थिति के बारे में भी पढ़ना है तो इसको हम लोग जान लेते हैं। तो कि मुंडा पंचायत व्यवस्था में महिलाओं की भागीदारी नहीं होती थी। मुंडा पंचायत व्यवस्था जो था उसमें सिर्फ पुरुषों की भागीदारी होती थी, महिलाओं की नहीं होती थी। कोई भी महिला मुंडा या कोई अन्य अधिकारी नहीं बन सकती है। कोई भी महिला जो है मुंडा या फिर कोई भी अन्य अधिकारी नहीं बन सकती है। अगर कोई महिला उम्र मतलब उम्र भर डिंडा, डिंडा का मतलब देखिए दोस्तों यहाँ पे है अविवाहित। तो अगर कोई महिला ताउम्र डिंडा अविवाहित रहती है, उम्र भर अगर कोई अविवाहित रहती है तो गांव पंचायत द्वारा उसके पिता के हिस्से से जमीन दिया जाता है <clears throat> ताकि महिला का भरण पोषण हो सके। या जमीन बेचा या किसी को हस्तांतरित नहीं किया जा सकता है। बोलता है कि दे तो देता है ज़मीन, लेकिन इसको ना ही बेच सकता है और ना ही किसी को दे सकता है। विधवा को अपने पति की ज़मीन से भरण पोषण का अधिकार दिया जाता है। जो भी महिला लोग जिसका पति नहीं रहता या फिर डेथ कर जाता है तो उसका भरण पोषण के लिए उसका ज़मीन दिया जाता है। ज़मीन दिया जाता है लेकिन वो भी इस ज़मीन को नहीं बेच सकती है। मतलब कोई भी अगर विधवा महिला है तो उसको उसका भरण पोषण के लिए उसका ज़मीन दिया जाता है जैसे खेती करने के लिए, लेकिन उसको वो बेच नहीं सकती है। देखिए अधिकारियों के पद का स्वरूप, तो अधिकारियों के पद का स्वरूप तो हातू, मुंडा, मानकी, पढ़ा, राजा, राजा सरदार, सारे प्रधान चुनाव के माध्यम से चुना जाता है। ये सब जितने भी पद हैं जैसे हातू, मुंडा, मानकी, ये सब सारा चुनाव के माध्यम से चुना जाता है, ना कि वंशों के द्वारा। वंश के द्वारा होता है जो कि उसका पिता बना, उसका उसका बेटा बना, फिर उसका बेटा बना, ऐसे चलता रहता है। लेकिन ये सब जितने भी पद हैं ये सब चुनाव के द्वारा होता है। ये पद वंशानुगत नहीं होते हैं, ये वंशानुगत नहीं होते हैं। बाकी अन्य पद जैसे ठाकुर, दीवान, लाल, दरोगा, पांडे <clears throat> वंशानुगत होते हैं। ये वंश के द्वारा चलते आ रहा है। जैसे किसी का पिता था तो फिर वो अपना बेटा को दिया, उसका बेटा को, फिर वो अपना भाई को दिया, ऐसे चलते रहता है। तो यह पद बड़े बेटे को दिया जाता है। ये सब जो वंश <clears throat> वंशानुगत जो भी है, वंश के द्वारा जो एक दूसरे को अपने परिवार में देते चल जा रहा है, वो बड़े बेटे को सौंपा जाता है। अगर बड़ा बेटा योग्य नहीं होता है तो उसके किसी योग्य रिश्तेदार को यह पद प्रदान किया जाता है।
देखिए मुंडा का चुनाव बोलता है रांची जिला के लोहजिमी क्षेत्र में 9 जून को वर्ष में एक बार मुंडा पड़हा राजा और राजा मिलते हैं। बोलता है जितने भी है रांची जिला के लोहजिमी जगह का नाम है, जो 9 जून को वर्ष में एक बार मुंडा पड़हा राजा वहाँ सभी कोई मिलते हैं। जिस गांव में मुंडा का पद रिक्त रहता है, जिस गांव में मुंडा का पद खाली रहता है, उस गांव के लिए मुंडा का चयन होता है। मुंडा चयन के दौरान पगड़ी रस्म होता है। जब मुंडा का ये होता है चयन होता है तो उसमें पगड़ी का एक रस्म होता है। बोलता है चयनित मुंडा को पगड़ी पहनाकर कार्यभार सौंपता है। जो भी उसमें <clears throat> सभी के द्वारा चयन किया जाता है तो मुंडा को क्या करता है, पगड़ी पहनाकर कार्यभार सौंपा जाता है। दोस्तों आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। नेक्स्ट हम लोग लेकर आएंगे इसका एमसीक्यू। इसका जो भी क्वेश्चन बनेगा इसका हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में लेके आएंगे एमसीक्यू। तो चैनल में जितने भी नए लोग हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर भी कीजिएगा। Thank you, जय हिंद।